नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया आपके साथ मेहू काजो नारायन शुरुवात करेंगे उत्तरप्रदेश के खास बॉलिटिन की उत्तरप्रदेश के विधानसवा चुनाव आने से पहले ही पार्टी के सदस्यों की भाग दौर शुरू हो चुकी है पूर्व बसपा वधायक डौक्टर धंपाल सिंग अकली शुयादब की पार्टी सफ़ा में शामिल होने के लिए अपने समर्थकों के साथ लखनाओ के लिए रवाना हो चुके हैं आपको बता दें कि डौक्टर धंपाल सिंग अत्मातपुर से दो बार बसपा वधायक रहे चुके हैं वहीं देयालबाग से एक बार जन मोचा से वधायक भी रही है मुखतार अंसारी अंबुलेंस मामली में बार बंकी पुलिस के एक और काम्याबी मिली है लंबे सले से फरार चल रहे है मुखतार के एक गुरगे श्वाहित को पुलिस ने गिरफतार करिया है जन्तर द्वारोबंकी में फेक डाकुमेंट के आधार पर एम्मुलेंस प्रेयोग करने के लिए एक मुकदमा लिखा गया था इसके बाद आज अली मुहम्मद जाफरी और साहिट जो इनका में आदमी था जो सारे बंदोबस्त में लगा रहता था इनके कामों को देखता था वो पकड़ा गया है उसको अब जेल भेजा जा रहा है पूर्विधायक विजोपाल सिंग तुबाम कारकरताओं को लेकर अपनी पत्नी सपपरत्याशी सुनीता सिंग को लेने के लिए मददान केंदर जा रहे थे पूर्विधायक विजोपाल सिंग और उनके सवर्थकों के खलाब मुकदमा दर्च किया है जिनांक 10 जुलाई 2021 को ब्लाप मुक चुनाओं की मदब्रणा के उपरांथ पूर्विधायक विजोपाल के द्वारा अपने प्रत्यासी के हारने के उपरांथ जो ड्यूटी रत पुलिस कर्वी थे उनके वृद्व अवद्र भासा का प्रियोग किया और सत्ता में आने के उपरांथ जो है देख लेने की धंकी दी इस अंदर में उनके और उनके साथियों के वृद्व थाना फरीदपूर में धारा 188, 279, 270, 353, 504, 506 आईपीसी में मुकदमा पंजिकरत किया गया है तथा आवस्यक विदिकारवही की जा रही है अपरमुक्य मंत्री केशिव पसाद मौरया मुरादबाद पहुचे वही मुरादबाद के सरकित हाउस पहुचकर मुरादबाद मर्लि के लोग निर्माण विभाग, निर्माण निगम, सेतु निगम की परियोज नाम का लुकारपण औश्यलन न्यास किया इसे के साथ प्रभारी को एक ज्यापन देकर उन्नाव के सीडियों पर कारवाई करने की मांगी है। ज्यापन का अग्या है कि अगर कारवाई नहीं की गई तो पत्रकार सड़क पर उतर जाएंगे। अधिकारियों के दार मारपीट की गई है अधिकारियों को मीडिया के द्वारा अपना परिचत देने के बाद भी जिस तरह से सीडीयों ने उस तरह से दोड़ा दोड़ा कर पीटा है यह वाकाई निंदनी इसके विश्था में हम लोगों ने आज मुख्य मंतरी जी को एक ग् द्वरेज के दवरान हमारे पत्रगार साथी कृष्णा तीवारी के साथ वहाँ के गुंडा सीडीयों दिव्यांशू पटेल ने मार पीट कर दी थी पुलिस बल के साथ उसको दवड़ा दवडा कर पीटा पत्रगार के साथ इस तरीके की प्रशाष्णिक अधिकारी द्व यही हमारी मांग है और इसी को लेकर आज हमने प्रिशासन के माध्यम से माननी मुख्यमंत्री महोदे को ग्यापन भेजा है। यह तुरान होटल का मेनेजर मौके से फरार हो गया जिसकी पुलिस तराश कर रही है। इनके बुर्द अनैकिक व्यापाव दिवारम अभीयों का अभीयोग परिशन किया जा रहा है। इन लमों को अगनों तंजकित्य पीची जीए इस मामली की जानकारी मिलता ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शब को कवजमे लेकर पोस्ट मार्टम के लिए बेज दिया हुए और मामले की चानवीन शुरू करती है गरेटे नुएडा में हाई जो हाई वोल्टिज ड्रामा देखने को बिला जोहां एक विदेशी युवक अपनी गर्फरिंड से नाराज होने पार एक निर्मान धिन बिल्डिंग के 24 माले पर चड़ गया और जम कर ड्रामा करने लगा बताय जा रहा है कि ये खुदकुशी करने के लिए चड़ा था करीब धाए घंटे बाद उसको जैसे तेसे समझा बुजा कर नीचे उतारा गया यूपी की पेली भीट में संदिक परस्युतियों में एक विवाईता का फांसी पर लटका हुआ शौम मिलने से हड़का मच गया बताय जा रहा है कि ये खुदकुशी का मामला है वहीं गट्टा के बाद सेस्वाल और माई के पक्ष ने एक दूसरे पर आरूप लगाया फिलहाल गट्टा की सूच्टा पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शौप को कबज में लेकर पोस्मार्टन के लिए भी इस्टिया और मादी की चार्श परताल में चुट गई है उसके अंदर पिंजाब ले धानगडाई और उसकी बहुत जो घर पर नीरज दे भी यही उस दिने सुनीलने से सब बलतिकार करो पर रहे हैं अब लए जाए कि नहीं लोगा नमारी दमादन और उनके घर बारें कहाँ लिए अपनी मामला क्या हुआ है कोई छेड़ खानी का इस ले चेड़ खानी को माबला भो बुढ़ना इनके घर माएं उनने लोडिया हमारी छेड़ खानी करी अगले आदमीं को नाव लगाओ रोजदारू पिया थे बैट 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 पिया उथे उसा है कोई है वो उनके टड़की के ससुर दोनों बाप बेटा पिया उथे और पिया थे खूब बैठा रहे हर दो अगलों मेकारवाई का भरोसा दिलाकर मामने को शान्त कराया है मैं आट बज़ के 49 मेट से लगा था सीमो सर के कांटेक्ट कर रहा हूं कोई भी आने को तयार नहीं हो तो मैं साड़े ग्यारा बज़े आपे गाड़ियां बुलाई मजबूरन मुझी एक कदम उठाना पड़ मेरट में थाना लिसारी शेत्र के राशित नगर में दो पक्षों में मामली बात को लेकर विबाद हो गया जिसके बाद दोनों पक्षों में जम पर मार पिटाई हुई लाटी डंडे चले जिसके चलते कई लोग अंभी रूप से खायल हो गए वही सुचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी पक्ष सर्ताज और उसके बेटे आदिल और शादाप को इरास्त में ले लिया जिन पर तहरीर के अधार पर पुलिस कानूनी कारवाई कर रही है उत्रप्रदेश के खाज बुलिचन में इतना ही आप बने रही है नियूसवल इंडिया के साथ